लुट्टवी देखो और फीको तो सबसे पहले इस चैनल को लाइक करो शेर करो और सबस्क्राइब करो ताकि आप जैसे और भी बच्चे से सुन सके और सीख ले सके तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं एक बहुत ही सुन्दर जंगल था जिसमें दो दोस्त रेते थे एक था शेर जिसका नाम था बंटी और जिन्टू चूहा बहुत बहुत होश्यार भी वहीं बंटी शेर बहुत डरपोग था वो हर चीज से डरता था एक दिन चिन्टू ने बंटी का डर भगाने के लिए उससे स्विमिंग पूल पर लेके गया और कहा कि उसे वहाँ से चलांग लगा नहीं है शेर तो टेरा डरपोक वो चलांग नहीं लगा पाया जबकि चिंटू ने तो चलांग लगा दी थी अब शेर के डर के कारण चिंटू बहुत परिशान था और उस डरपोग शेहर को उसे रसी से निचे उतारना पड़ा इसी तरह दिन बीटे गए लेकिन बंटी का डर खतम नहीं हो रहा एक दिन बंटी आनाम फर्मा रहा था नदी किनारे तो अब उसे अपने चद्दे के निचे कुछ महसूस हुआ बंटी डर गया और जाकर नदी में जा गिरा और वहाँ से आवाज दने लेगा चिंटू मुझे बचाओ चिंटू मुझे बचाओ चिंटू दोड़ कर आया और आखर देखा वो तो सिर्फ खरगोश थे जो उस बंटी का मजाग उड़ाने वहाँ आये थे चिंटी को ये देखकर बहुत गुसाया और उसने गुसे में बंटी से कहा बंटी तुम तो एक शेर हो शेर होगे कोई डरता है देखो तुमारे डर के कारण छोटे छोटे जान और तुमारा मजाग बनाते हैं तुमें डरना नहीं चाहिए तुम शेर हो तुम तो राजा हो राजा अगर तो मिसी तरह डरपोक बने रहोगे तो राजा कैसे बनोगे ये बात बंटी को चुप गई और बंटी को समझ माया कि हमें जीवन में डरना नहीं चाहिए उस दुन से उसने अपने डरपे काबूट किया अपने बात पर उसने विजय ली और एक बहुत बहादूर राजा बना उस जंगल का राजा बना तो देखा बच्चों हमें जीवन में खभी डरना नहीं चाहिए हर चीज का डट कर बहादूरी से सामना करना चाहिए ऐसी और इंटरस्टिंग कहानियों के लिए हमें सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें चलो बच्चों बाइबाई